कोरोना वायरस के महासंकट के बीच आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इंडियन चैम्बर ऑफ कॉमर्स यानी आईसीसी के विशेष कार्यक्रम को संबोधित किया। प्रधानमंत्री ने अपने भाषण की शुरुआत बंगाली भाषा में की। ये कार्यक्रम कोलकाता में हो रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस दौरान ये कहा कि पिचानवे साल से आईसीसी देश की सेवा कर रहा है। पीएम मोदी ने कहा कि अपने गठन के बाद से आईसीसी ने अब तक काफी कुछ देखा है और भारत की विकास यात्रा का हिस्सा रहे हैं और इस साल की बैठक ऐसे वक्त में हो रही है जब देश कई मुश्किलों को झेल रहा है। आज देश में कोरोना वायरस है, टिड्डी की चुनौती है, कहीं आग लग रही है तो रोज भूकंप भी आ रहे हैं। इस बीच दो साइक्लोन भी आए, कभी-कभी समय भी हमारी परीक्षा लेता है। पीएम मोदी ने कहा कि इस वक्त मुसीबत की दवाई सिर्फ मजबूती है। मुश्किल वक्त में भारत हमेशा आगे बढ़कर सामने आया है। आज पूरी दुनिया ही इस संकट से लड़ रही है। कोरोना वॉरियर्स के साथ देश इस लड़ाई में पीछे नहीं है। कोरोना वॉरियर्स लगातार जुटे हुए हैं। अब देशवासियों के मन में संकल्प है कि आपदा को अवसर में बदलना है, इस संकट को देश का टर्निंग पॉइंट बनाना है। आत्मनिर्भर भारत ही टर्निंग पॉइंट है।